Hare Krishna. भक्ति रसामृत सिंधु निष्कर्ष। तो हमने इस कोर्स में चैतन्य महाप्रभु, रूप गोस्वामी और Srila Prabhupada के माध्यम से यह समझने का प्रयास किया कि भक्ति की परिभाषा क्या है, शुद्ध भक्ति के लक्षण क्या हैं, साधना भक्ति, वैधि रागानुगा भक्ति, भाव भक्ति, प्रेमा भक्ति, भक्ति के पांच मुख्य रसे और सात गौण रसे। इतनी सब जानकारी लेने के बाद क्या हम समझ गए हैं भक्ति क्या है? तो इसीलिए यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं जानकारी। अभी हमें केवल ज्ञान हुआ है, अभी यह विज्ञान नहीं है। तो यहाँ पर अब आचार्यों का एक टीचर की ज़रूरत है। एक टीचर इस सब ज्ञान को, इस जो समुंदर है, अपार समुंदर, इस समुंदर को Srila Prabhupada केवल तीन शब्दों में हमें समझा रहे हैं और वह तीन शब्द ही हमें याद रखने चाहिए। यहाँ तक कि आप कोई भी श्लोक पढ़ें या कोई भी ग्रंथ पढ़ें तो Srila Prabhupada हमें बता रहे हैं कि हम किसी भी ज्ञान को उसको विज्ञान में परिवर्तित करने के लिए हमें उसे तीन विभागों में बांटना पड़ेगा और वह है संबंध, अभिधेय और प्रयोजन। आप कभी भी कुछ भी पढ़ें तो उनको इन तीन विषयों में ज़रूर विभाजित करके पढ़िएगा। तो सरल भाषा में Srila Prabhupada क्या बता रहे हैं कि संबंध, सबसे पहले संबंध, यह समझो कि हमारा किससे संबंध है। और यह Srila Prabhupada स्पष्ट कर रहे हैं, हमारा संबंध केवल कृष्ण से है, केवल और शुद्ध प्रेम, शुद्ध भक्ति केवल कृष्ण के लिए, अन्य अभिलाषिता शून्य। तो यह तो हुआ हमारा संबंध। तो उदाहरण के लिए जिस प्रकार बच्चे का संबंध माँ से होता है, एक पत्नी का संबंध पति से होता है, उसके अलावा वो और किसी के विषय में नहीं सोचती। इसी प्रकार एक भक्त का संबंध केवल कृष्ण से है और इसीलिए हम भक्ति केवल कृष्ण की करते हैं। तो यह तो हुआ संबंध। दूसरा है अभिधेय। अभिधेय यानी कि अब करना क्या है।
तो क्या करना है हमें? तो कुछ नियम पालन करना है, कुछ डूज हैं, कुछ डोंट्स हैं, कुछ चीज़ें करनी है, कुछ चीज़ें नहीं करनी। तो ये क्या है? ये साधना भक्ति है, वैधि और रागानुगा भक्ति। यानी कि शास्त्र विधि के अनुसार यहाँ पर Srila Prabhupada बता रहे हैं कि इस इस शब्द से, अभिधेय से, यानी कि कोई विधि है, इससे पूरी जो एक परंपरा चल रही है, सहज, प्रकट सहज, जो भगवान को बहुत ही समझते हैं कि हमने सरलता से पा लिया और हमें तो प्रेम का अनुभव हो गया, तो उसको काट रहे हैं केवल एक शब्द से, अभिधेय, यानी कि एक प्रोसेस है भगवान को प्राप्त करने का। और तीसरा शब्द क्या है? प्रयोजन, यानी कि लक्ष्य, गोल क्या है। हम किसी गाड़ी में बैठे हैं तो जाना कहाँ है, हमारा सफ़र एक चीज़ है और हमें जाना कहाँ है वो दूसरी चीज़ है। तो प्रयोजन कहाँ है? भक्ति रस अमृत सिंधु, प्रयोजन यहीं पर है। रस, जी हाँ, वो रस, रस तक पहुंचना है, केवल हमें नियम पालन नहीं करते रह जाना। और रस क्यों चाहिए? एक भक्त का जीवन ऐसा नहीं। तो यहाँ पर Srila Prabhupada एक्चुअली इस रस शब्द से और रूप गोस्वामी तो यहाँ पर लिख रहे हैं कि रस शब्द से योगी, ज्ञानी, ध्यानी, इन सबको काट रहे हैं, क्योंकि रस वही होता है जहाँ प्रेम होता है, यानी कि दो व्यक्तियों के बीच में। तो एक आत्मा है और दूसरे परमात्मा, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण। तो यह जो भक्ति का प्रोसेस है, ये जो भक्ति की विधि है, यहाँ पर हमें इंद्रियों को सुखाना नहीं है। Srila Prabhupada ने क्या कहा था? Srila Prabhupada कह रहे हैं हम तो रसगुल्ले खाते खाते भगवान के धाम जाएंगे। तो प्रभुपाद ने तो बहुत सरलता से बोल दिया कि हम रसगुल्ले खाते खाते जा रहे हैं, पर ये समझने की चीज़ है कि भक्ति एक विधि अपने आप को सुखाने की विधि नहीं है कि हम कोई एक टांग पे खड़े होकर कोई तपस्या नहीं कर रहे। यह सुसुखम कर्तुम अव्ययम बहुत सरल सरल विधि है, केवल तीन शब्दों में, संबंध, अभिधेय और प्रयोजन। Srila Prabhupada कहते थे कृष्ण भावनामृत जो यह विधि है ये बहुत सरल है, अगर एक भक्त सरल है तो। हम सरलता से मान ले कि कृष्ण हमारे स्वामी हैं और हम उनके दास हैं, तो इसमें कोई कष्ट नहीं। इस, इस पूरे संसार में हमें भक्ति करने से कौन रोक रहा है? कोई नहीं रोक रहा, केवल हमने खुद पर बेड़ियां डाली हुई हैं।
तो इसलिए यहाँ पर आ रहा है कि सुसुखम कर्तुम अव्यय, रस है यहाँ पर। तो तो संबंध, अभिधेय और प्रयोजन, ये टीचर का एक रोल है। यह Srila Prabhupada ने हमें पूरा सारांश करके बता दिया है कि केवल तीन शब्द याद रखो। कोई भी श्लोक हो, कोई भी ग्रंथ हो, आप कहीं से भी कुछ भी सुने, ये कभी मत भूलिएगा कि हमारा कृष्ण से संबंध है, हमें विधि, शास्त्र अनुसार विधि का पालन करना है और हमें रस तक पहुंचना है। अब यहाँ पर भी एक ट्रिक है। अधिकांश लोग ये समझते हैं कि रस मतलब आनंद, तो रस मतलब आनंद तो ठीक है, पर जो ट्रिक है वो यहाँ पर यह है कि लोग समझते हैं कि हमें कीर्तन में जो आनंद आ रहा है, कि हमें भक्ति में, हमें भगवान का नाम लेने में आनंद आ रहा है, तो वो भक्ति नहीं है। क्योंकि भक्ति मतलब Srila Prabhupada बता रहे हैं, भक्ति मतलब देना। तो आनंद लेना नहीं है, आनंद देना है, यानी कि रस लेना नहीं है। अब ये इस रस को हमें देना है, और किसको देना है? भगवान कृष्ण को। और कृष्ण के माध्यम से हम ये पूरे संसार में इस रस को बांटेंगे। तो कृष्ण को अगर पिक्चर से हटा दें तो ये भक्ति नहीं कहलाएगी। ये केवल नैतिकता हो सकती है, धर्म हो सकता है, पर भक्ति नहीं है, और रस भी नहीं आएगा वहाँ पर। तो इसीलिए अब रस की परिभाषा बदल गई है। अब हमें कृष्ण की दृष्टि से समझना पड़ेगा कि रस क्या है। तो कृष्ण की दृष्टि से रस क्या है? यानी कि कृष्ण जो कि हमारे स्वामी हैं, और हम कौन हैं? उनके दास हैं। हम तुच्छ हैं उनके सामने। तो हम एक साधक हैं, हम कोई गोलोक धाम में अभी कोई कोई मंजरी नहीं है कि हम वहाँ भगवान की लीला में हम आ, भगवान को आनंद दे रहे हैं। नहीं, अभी हमें समझना पड़ेगा भगवान को रस देना है, पर हमें यह भी समझना पड़ेगा हमारे पैर अभी ज़मीन पे हमें रखने होंगे, हमें ज़मीन की तरफ देखना होगा। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि एक साधक को यह समझना होगा कि रस तब आएगा, भगवान को रस तब आएगा जब हम अपने आप को तुच्छ मानेंगे, जब हम आत्मनिंदा करेंगे कि मैं कितना घटिया हूँ, कि भगवान आप कितने महान हैं और मैं कितना घटिया हूँ। तो यह हमें समझना पड़ेगा। अपने दोष जब हमें नज़र आने लगेंगे, अपने दोष जब नज़र आएंगे और उसमें मज़ा आएगा कि भगवान मैं तो ये मेरे में दोष है, अच्छा वो आप मेरे को दर्शन नहीं दे रहे, तो ये रस, यह रस की परिस्थिति उत्पन्न करेगा भगवान के लिए, अपने दोषों को देखना। जब हम भगवान का नाम लेंगे तो हमें डर लगना चाहिए कि भगवान कहीं आप, कहीं आप मेरे को छोड़ मत दीजिएगा। तो जो विरह का दुख आएगा उससे भगवान को रस आएगा।
तीन चीजें, मनसा कर्मणा वाचा। मन से जब हम जब हम जब हम भक्तों को मान देंगे, जब हम दूसरे भक्तों को मदद करेंगे उनकी भक्ति में ताकि वो अग्रसर कर सकें, तो तब भगवान को आनंद आएगा, उनको रस आएगा। और जब हम जब हम स्वामी, जब हम यानी कि कृष्ण की चिंता को अपनी चिंता मानने लगेंगे, मेरे स्वामी की चिंता मेरी चिंता है और मेरा ये कर्तव्य है कि मैं उनकी चिंता दूर करूं, तो तब भगवान को रस आएगा। और जब हम इस शरीर को, इस तुच्छ शरीर को हम भूल कर इसको सेवा में हम रगड़ देंगे, तब भगवान को आनंद आएगा, रस आएगा। तो भक्ति रस अमृत सिंधु, तो यह गहराई है। केवल यह कहना कि मैंने ये ग्रंथ पढ़ लिया, ये ग्रंथ पढ़ लिया, ये ग्रंथ पढ़ लिया है, तो यह अपने आप में पर्याप्त नहीं है। हमें अंदर देखना पड़ेगा, अंदर क्या चल रहा है, वह हमें समझना पड़ेगा कि हमारे अंदर क्या परिवर्तन आ रहा है, कहीं हम अहंकार में तो नहीं डूबे जा रहे। तो इसीलिए और इसलिए चैतन्य महाप्रभु ने बोला है कि प्रचार करो। जब हम दूसरों को बताएंगे, जब हम दूसरों को ये ज्ञान देंगे, तो तब हमें पता चलेगा कि हमारे अंदर कितनी मैल है, क्योंकि तब हम सुनेंगे। जब हम किसी से प्रवचन सुनते हैं तब हम नहीं सुन रहे होते, जब हम किसी को बताते हैं तो तब हमें यह अनुभव होता है कि अरे ये तो मैं खुद पालन नहीं कर रहा। इसीलिए चैतन्य महाप्रभु ने बोला प्रचार करो, अपने आचरण से प्रचार करो। भक्ति रस अमृत सिंधु, भक्ति में रस है, इस संसार से करोड़ों गुना ज़्यादा रस है और इसमें गहराई है। भागने की ज़रूरत नहीं है, धीरे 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 चलते रहो, चलते रहो और चलते रहो भक्तों के संग में। गुरु, शास्त्र और साधु, फिर तीन चीज़ें। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।